नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 23 जुलाई 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, ऋतु ग्रीष्म का है, आषाढ़ का महीना है, कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है, नक्षत्र कृतिका है, योग गंड है। दिन का जो करण है वो विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरू होगा प्रातः पाँच बजकर तिरपन मिनट से लेकर सात बजकर तैंतीस मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से लेकर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजित मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से लेकर दस बजकर तिरपन मिनट तक और यमघंटा काल दोपहर दो बजकर तेरह मिनट से लेकर तीन बजकर तिरपन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन वृषभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि और बुध के साथ और गुरु के साथ लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन बुध और गुरु का नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध और रवि के साथ और आपके व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ आपके व्यय भाव का जो गुरु है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। पैसे के मामले में कुछ अच्छे लाभ वगैरह आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। घर के जो लोग हैं उनके लिए आज आज आपको कुछ खर्चे वगैरह करने पड़ सकते हैं। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में आपको आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। ट्रैवलिंग वगैरह होने की संभावना आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी ज़्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित बुध और रवि के साथ और आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके लाभ भाव का जो गुरु है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है।
काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो, जो कि रुके हुए काम है वो भी आप हाथ में ले सकते हो और वो सभी काम काफ़ी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी आज आपको मदद मिल सकती है। कुल मिलेगा कुल मिला के देखा जाए तो बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी दिन होगा। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे। अगर आपको किसी भी प्रकार का काम करना है, कमिटमेंट करनी है, प्रोमिसेस करनी है, पेपर वर्क करना है या फिर ट्रैवलिंग करनी है या फिर ऐसी बात जो कि दूरगामी परिणाम आपके जीवन पर लाने वाले हैं, तो उस प्रकार के जो निर्णय है वो आने वाले दो से तीन दिनों में आप ज़रूर ले सकते हो और वो काफ़ी इजीली पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ आने वाले दो से तीन दिनों में आपको मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है और आने वाले आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही अच्छे शुभ फलदायी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि और बुध के साथ और आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज का जो दिन है आपके जो भी महत्वपूर्ण काम आए आप कर सकते हो। आज के दिन आपके ट्रैवलिंग वगैरह पूरे हो सकते हैं और जिस विषय के लिए, जिस जिस योग के लिए अगर आप ट्रैवलिंग करोगे वो आपके जो भी बातें हैं वो पूरे होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, उसके सिलसिले में भी आज आपकी ट्रैवलिंग होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके दशम भाव का जो गुरु है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो काम के सिलसिले में आने वाले दो से तीन दिनों में भी आपका बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है और आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है और आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके राशि में स्थित रवि और बुध के साथ और आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ आपके भाग्य भाव का जो गुरु है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। मित्र परिवार उनके साथ गपशप हो सकती है, उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार आज के दिन लाभ का जो चांसेस है वो काफ़ी ज़्यादा बन सकते हैं। आज के दिन आपकी इन्वेस्टमेंट वगैरह होने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होंगे। आने वाले दो से तीन दिनों में आपका घूमना फिरना काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है जो कि रुके हुए हैं, पूरे नहीं हो रहे हैं, आप हाथ में ले सकते हो और भाग्य के साथ आपको पूरी तरह से मिल जाएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है और आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके व्यय भाव में स्थित रवि और बुध के साथ और आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ आपके अष्टम भाव का जो गुरु है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर आज का जो आपका दिन है काफ़ी अच्छे तरीके से बीतेगा। उसी प्रकार आपके कार्य क्षेत्र के जो लोग हैं उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है, काफ़ी अच्छी सलाह मिल सकती है। अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। जॉब के सिलसिले में आज आपको कहीं बाहर घूमना फिरना भी पड़ सकता है, लेकिन कुल मिलाकर देखा जाए तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ और आपके लाभ भाव में स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा नव लाभ योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। आज आप में कुछ नई एनर्जी दिखाई देगी। उसी प्रकार जो भी काम आपने लिए हुए वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज के दिन आपको आपका घूमना फिरना भी हो सकता है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह हो सकते हैं। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ आपके सप्तम भाव का जो गुरु है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपका कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार उनके साथ आज की जो हारमोनी है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए आज का जो दिन है और आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित रवि और बुध के साथ और आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ आपके षष्ठ भाव का जो गुरु है, आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ आपके षष्ठ भाव का जो गुरु है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसके सिलसिले में आने वाले दो से तीन दिनों में आपको कोई बाहर घूमना फिरना पड़ सकता है। उसी प्रकार आपको कुछ नए इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। आपको नई जॉब करनी है या फिर नए कोई बिजनेस करना है तो उसके संदर्भ में कुछ नए आइडियाज़ वगैरह आने वाले दो से तीन दिनों में आपको आ सकते हैं। ज़रूर उस पर काम कीजिए और वो आपके लिए फ़ायदेमंद भी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि।
वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके भाग्य भाव में स्थित रवि और बुध के साथ और आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी आप दोनों में जो हारमोनी है काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ आपके भाग्य भाव का जो बुध है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ आपको मिल सकते हैं। आपकी जो भी प्रेडिक्शंस रहेगी उसी प्रकार से जो बातें वह हो सकती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो हारमोनी है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है और आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ और आपके अष्टम भाव में स्थित रवि और बुध के साथ ये चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो घर, आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छे देखे जाएंगे। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर आपके काम की वाह वाह हो सकती है, सराहना हो सकती है। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो गुरु है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है या फिर आपके जो घर के लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो रिलेशनशिप के मामले में आज का जो दिन है और आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में स्थित रवि और बुध के साथ और आपके तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ आपके तृतीय भाव का जो गुरु है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो बहुत अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार यदि आप विवाहित हो तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आने वाले दो से तीन दिनों में आपका घूमना फिरना काफ़ी ज़्यादा हो सकता है और जिस विषय के लिए आप ट्रैवलिंग करोगे वो जो विषय है वो पूरे होने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। कुछ नए इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं भविष्य के बारे में। अगर आप उसके ऊपर काम करते हो तो भविष्य में जाके आपको उसके कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है और आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे।
इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि और बुध के साथ और आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके षष्ठ भाव का जो आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ आपके षष्ठ भाव का जो बुध है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो हाथ में ले सकते हो, वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आने वाले दो से तीन दिनों में भी आपके जो भी कार्य क्षेत्र से रिलेटेड काम है, जो कि डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड काम है, इन्वेस्टमेंट के से रिलेटेड काम है, पैसे के मामले में जो रिलेटेड काम है वो पूरे हो सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ भी आज आपकी जो हारमोनी है आने वाले दो से तीन दिनों में वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके पंचम भाव में स्थित रवि और बुध के साथ और आपके राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ आप ही के राशि में स्थित गुरु का नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा बिजी डे आपके लिए हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है हाथ में ले सकते हो, ट्रैवलिंग वगैरह हो सकती है, लेकिन जो भी आप काम करोगे वो सभी के सभी पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आज आपका जो उत्साह है, वो जो एनर्जी लेवल है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो बहुत ही अच्छे लाभ हो सकते हैं। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है उनके और आपके बीच जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है और आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। तो दोस्तों ये था दिनांक 23 जुलाई 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।